नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अनुराग और आप देख रहे हैं youtube चैनल recruitment hub. दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक नहीं, दो नहीं, टोटल छः वैकेंसीज के बारे में और छः वैकेंसीज काफ़ी कमाल की हैं। इनके लिए 10वीं पास, 12वीं पास, ग्रेजुएट, पीजी, आईटीआई, डिप्लोमा, बीटेक सभी लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए जान लेते हैं छः वैकेंसीज के डिटेल्स वन बाय वन। दोस्तों, यहाँ पे पहली vacancy आई है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के डिपार्टमेंट से, यानी कि रक्षा मंत्रालय से, और यहाँ पे 41 मल्टीटास्किंग स्टाफ, क्लर्क, स्टीनो व अन्य पदों पर vacancy आई है, जिसके लिए 10वीं पास, 12वीं पास या फिर बीकॉम वाले अप्लाई करेंगे और सैलरी आपको मिलेगी इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये से लेकर उनहत्तर हज़ार एक सौ रुपये पर मंथ की। दोस्तों, इसके लिए जॉब लोकेशन रहेगा पूरे भारत में, आप चाहे किसी भी स्टेट में रहते हो आप इस vacancy का फॉर्म भर सकते हो। दोस्तों, इसको अप्लाई करने का लास्ट डेट है 7 मार्च और इसको अप्लाई करने का लिंक आपको शो कर रहा है स्क्रीन पर। दोस्तों, अगली vacancy की बात करें तो अगली vacancy आई है S S C C H S L के डिपार्टमेंट से। यहाँ पे clerk, personal assistant, data entry operator के पदों पर वैकेंसीज आई हैं, जिसके लिए 12वीं पास अप्लाई करेंगे। सैलरी आपको मिल जाएगी उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये से लेकर बानवे हज़ार तीन सौ रुपये पर मंथ की और इसके लिए जॉब लोकेशन रहेगा पूरे भारत में, ऑल इंडिया से लोग अप्लाई कर सकते हैं। केंद्र सरकार की vacancy है और इसको भी अप्लाई करने का लास्ट डेट है 7 मार्च। इसको अप्लाई करने का लिंक, वेबसाइट का लिंक यहाँ पे शो कर रहा है। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले आप जरूर से इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, इससे हमारा मोटिवेशन बढ़ता है। दोस्तों, अगली vacancy की बात करें तो अगली vacancy आई है ईसीएल के डिपार्टमेंट से, यानी कि ईस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड के डिपार्टमेंट से। यहाँ पे 313 माइनिंग सरदार की vacancy आई है, जिसके लिए आईटीआई, डिप्लोमा व बीटेक वाले अप्लाई करेंगे और सैलरी आपको मिल जाएगी इकतीस हज़ार आठ सौ बावन रुपये प्रति माह की। इसके लिए जॉब लोकेशन रहेगा वेस्ट बंगाल व झारखंड। इसको अप्लाई करने का लास्ट डेट है 10 मार्च और इसको अप्लाई करने का लिंक, वेबसाइट का लिंक यहाँ पे दिया हुआ है। आप इस लिंक पे क्लिक करके इनकी वेबसाइट पे जाकर डिटेल्स को पढ़कर फॉर्म को भर सकते हो। दोस्तों, अगली vacancy की बात करें तो अगली vacancy आई है एनटीपीसी के डिपार्टमेंट से, यानी कि नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन के डिपार्टमेंट से। दोस्तों, यहाँ पे 177 माइनिंग सरदार व माइनिंग ओवरमैन के पदों पर vacancy आई है, जिसके लिए 10वीं पास प्लस डिप्लोमा वाले अप्लाई करेंगे और सैलरी आपको मिलेगी 40 से पचास हज़ार रुपये पर मंथ की। इसके लिए जॉब लोकेशन रहेगा झारखंड और अप्लाई करने का लास्ट डेट है 15 मार्च, फॉर्म भरना चालू है और इसकी वेबसाइट का लिंक यहाँ पे दिया है, अप्लाई करने का लिंक यहाँ पे दिया है। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ूं उससे पहले आज का गिव अवे क्वेश्चन है, यदि वायुमंडल ना होता तो आकाश का रंग कैसा होता? आपके ऑप्शंस हैं काला, नीला, पीला या फिर लाल। अपनी जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर दें और आप बन सकते हैं एक surprise gift winner. Surprise gift आपको मिलेगा कल रात को 8 बजे। दोस्तों, अगली vacancy की बात करें तो यहाँ पे vacancy आई है यूपीएससी सिविल सर्विस से। आप इस vacancy के लिए अप्लाई करके आईएएस, कलेक्टर, बीडीओ बन सकते हो। दोस्तों, यहाँ पे 1012 सिविल सर्विस व इंडियन फॉरेस्ट सर्विस के पद पर vacancy आई है, जिसके लिए ग्रेजुएट अप्लाई करेंगे किसी भी डिसिप्लिन से, बीए, बीकॉम, बीएससी, बीटेक कोई भी अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे सैलरी आपको मिलती है छप्पन हज़ार एक सौ रुपये से लेकर एक लाख सत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ की। इसके लिए जॉब लोकेशन रहेगी पूरी भारत में और इसको अप्लाई करने का लास्ट डेट है 22 फरवरी और इसको अप्लाई करने का लिंक यहाँ पे दिया है, वेबसाइट पे जाकर कंप्लीट डिटेल को पढ़कर ही अप्लाई करना है। दोस्तों, अगली vacancy की बात की जाए तो अगली vacancy I A R V V U N L के डिपार्टमेंट से और यहाँ पे 1512 टेक्निकल हेल्पर के पदों पर vacancy आई है। इसके लिए 10वीं पास प्लस आईटीआई वाले अप्लाई करेंगे और सैलरी आपको मिलेगी उन्नीस हज़ार दो सौ रुपये से लेकर इक्यासी हज़ार एक सौ रुपये पर मंथ की। दोस्तों, इसके लिए जॉब लोकेशन रहेगी राजस्थान और इसको अप्लाई करने का लास्ट डेट 28 फरवरी और इसको भी अप्लाई करने का लिंक यहाँ पे दिया है। दोस्तों, ये जो आप स्क्रीन पर देख रहे हो ये हमारा टेलीग्राम का ग्रुप है। इस ग्रुप में ऑलरेडी एक लाख दो हज़ार लोग जुड़े हुए हैं, क्योंकि इस ग्रुप को ज्वाइन करके आपको मोबाइल पे ही सारे जॉब्स के अपडेट मिल जाते हैं। तो दोस्तों, इस ग्रुप को ज्वाइन करने का लिंक आपको मिल जाएगा पहले कमेंट में, आप जरूर से इस ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए अगर आपको मोबाइल पे सारे वैकेंसीज के अपडेट चाहिए। सेकेंडली, जो भी वैकेंसीज मैं आपको आज बताया हूँ उनका लिंक मैंने दे दिया है पहले कमेंट में। आप पहले कमेंट पे क्लिक करके इस वेबसाइट पे जाकर सारे डिटेल्स को पढ़कर फॉर्म को भर सकते हो। अगर कोई सवाल होगा कमेंट करिएगा, मैं जवाब दे दूंगा। इस वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।